नमस्कार और विलकम यो वर्ल अफेर्ड नहीं प्रशान दबन नाओ यहाँ पर आप देख पाएंगे इंडिया के जो GDP नंबर्स हैं इसने दुनिया को अल्टुगेधर शौक कर दिया है यहाँ पर आप देख पाएंगे अगर हम क्वाटर टू की बात करें जो अभी जंप लेकर 7.6% की ग्रोफ रेट दिखा रहा है अगर हम बाकी economies भी देखे चाहे चाइना की economy देखो चाइना भी 5% से कम ग्रोफ रेट दिखा रहा है विएतना भी 5% के आसपास है इंडिया head and shoulders above लग रहा है compared to the rest of the world और देखो जब दुनिया expect करें कि आप इतना जरा अच के quarter two में न देखो GDP growth rate गिरेगी देखो जपान इतना गिर गया minus 2.1% पे पहुँच चुका है UK 0.6% पे है चाइना भी 5% नहीं कर पा रहा तो इंडिया भी add max चलो हम मानके चलते हैं 6.8% ग्रोफ कर पाएगा हमने 6.8% की जो prediction थी इसको तोड़ कर 7.6% की जो ग्रोफ है ये क ट्वीट भी करी है PM Modi ने the GDP growth numbers of quarter two display the resilience and strength of the Indian economy और अब यहाँ पे आपको ये भी समझना होगा कि हम लोग एक एतिहासिक financial year को देख रहे हैं आज के समय अभी जिस data की हम बात कर रहे हैं जो 7.6% की हम बात कर रहे हैं न ये growth rate है 2023 के जुलाई से लेकर सब्तमबर महीने की अभी जो पूरी growth rate होगी 2023 से लेकर 2024 तक की इसको अगर हम calculate करेंगे न तो एक उमीद बन रही है कि हो सकता है के इंडिया 7% या फिर उससे भी उपर annual growth rate दिखा दे क्योंकि इससे पहले जो quarter one गया था एप्रल से लेकर जून तक का जो time 2023 का जिसको हम कहते है quarter one ये quarter one अभी हम quarter three में है और उसके बाद quarter four आएगा ठीक है ये जो है अभी इनका data अभी बाकी है इसका में पता नहीं है मगर quarter one आप सब को याद होगा मैंने इस पर वीडियो भी मनाई थी कि quarter one में इंडिया की जो GDP growth number है ये 7.8% थे तो लगातारना हम 7.5% के उपर जो growth rate कर रहे हैं register इससे on an average financial year 2023-24 में अभी हमारी average जो growth rate है ये 7.7% के आसपास जा रही है अगर हमने एक solid push दिया हमारी economy और जादा एक aggressive push देती है कोई बड़ी बात नहीं है हम 8% के आसपास भी grow कर सकते हैं हमें dream करना चाहिए we should be optimistic क्योंकि जब पूरी दुन हम तब 7.6% grow कर सकते हैं अब तो देखिए दुनिया की जो expectation है वो भी बहुत ज़रा बढ़ जाएगी और आप ये भी देखोगे के दुनिया के बड़े-बड़े financial institutions चाहे world bank हो या फिर कोई और जिसने financial year 2023-24 के लिए इंडिया के लिए prediction करी थी के इंडिया maximum 6.3% के आसपास ग्रो कर पाएगा अब ये बात तो पक्का है कि हम लोग 100% 6.3 से जादा ही ग्रो करेंगे कितना ज़रा ग्रो होगा के जी 7% 7.5% ये हमको पता लग जाएगा quarter 3 quarter 4 के numbers देखकर बट अभी के लिए न एक आप कह लिए बहुत जादा अच्छी launching position पे हम आ चुके हैं अब एक question ह पे आप पूझेंगे मगर ये सब हुआ कैसे जब RBI खोद ये कह रहा था कि quarter 2 में जो हमारी growth rate है ये 6.5% के आसपास रहेगी ये हलाकि RBI ने का था अक्तूबर महिने में अगेन जो numbers है ना ये ऐसे हम लोग optimistic नहीं हो रहे जिसने जो भी prediction करी थी बुरी तरीके से बीट तीन sectors में इंडिया आउट परफॉर्म कर रहा है पहला construction इंडिया में इस वक्त बड़े scale पर construction हो रही है फिर manufacturing इंडिया में manufacturing भी लगातार बढ़ती जारी है especially हम देख रहे हैं जो electronic sector है वहाँ पे एक tremendous जम देखने को मिल रहा है और फिर तीसरा यहाँ पे main एक sector है mining का और ब इन sectors को देखकर ही क्यों अच्छा लगता है क्योंकि यह job making sector है अगर मैं construction sector की बाद करूँ न तो भारत का second largest employment generator है construction sector तो construction sector अगर हमारे देश की जो economy है इसमें एक अच्छा push दे रहा है न तो मतलब के कई हजारों लाखों लोगों को पूरे देश में construction की field में jobs भी मिल रही है jobs are available there और कई estimates हमको ये भी बिता रहे हैं कि भारत का जो construction sector actually real estate sector कहना चाहिए ये 2030 में जो अब इतना दूर रहा नहीं है 6 साल की बात है एक 1 trillion US dollar का sector बन जाएगा जो अभी के लिए आप क्या लीजे इसका जो total size and US dollars ये 650 से लेकर 700 dollars के आसपास है तो ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसे sector जो बहुत कम jobs create करते हैं वहां से growth हा रही है क्योंकि इंडिया का major concern यहीं है कि जो unemployment rate है वह भी हम को कम करना है jobs provide करनी है ताकि लोगों के पास purchasing power आए वो लोग करको वो पैसा spend करे और एक cycle शुरू हो जाए consumption और spending की अब मुझे बता यहाँ पे आप मेंसे कई लोग यही कि जब एक हवासी चल गई थी कि इंडिया चार ट्रिलियन की economy बन चुका है उस वक्त मैंने आपको बताया था most probably नहीं हम वहां पे भी पहुचे नहीं हम करीब हैं मगर पहुच जाएंगे अभी भी मैं आपको अगर बताओं तो जिस speed से भी हम जा रहे हैं आर विये गर मान देखें बाइदवे आप अगर IMF के numbers देखोगे ना forecast के भी वो भी अब adjust कर लिए गए हैं वापस यहां पर आप देखोगे IMF के numbers के साब से भी इंडिया की GDP है normal GDP यह 3.7 trillion dollars दिखाई जा रही है तो अभी time लगेगा ठीक है बिलकुल जपान की economy negative में जा रही है कई और factors भी ह but it will take some time however यह बात guaranteed है थोड़ा सा time और लगेगा और eventually हम जपान को replace कर देंगे इंडिया will become the second largest economy in Asia और इसका larger impact देखें यह होगा भारत की जो stock market है भारत के जो various sectors हैं यहां पे और निवेश आएगा क्योंके देखें दुनिया में न ग्रोथ चाहिए countries को और ग्रोथ financial year में 5% के आसपास की growth rate दे पाएगा that is minuscule देखो मैं आपको साफसा बता रहा हूँ चाइना रेस से भार हो चुका है investment attract करने की जो दौड है उसमें चाइना में exist करता नहीं है इंडिया का जो main competition है इस financial year के लिए यह फिलपीन्स और वियत्ताम के साथ है उस case में भी आप देखें तो इंडिया head and shoulders उपर है तो अब होगा क्या के बहुत सारे जो pension funds and का पैसा इंडिया में आएगा निवेश किया जाएगा लंबे समय तक and it is great news for us almost आप के लिजिए geopolitical sense में economy के sense में everything right now is going well for India हो सकता है कि आने वाले 10 साल इंडिया के लिए एक golden period हो और finally मैं आपसे question भी पूछूंगा कॉप 28 यह आज के समय काफी न्यूस में है climate change related एक बहुत important meeting है कॉप full form में इसकी conference of parties आपको पताना है कि कॉप 28 जो इसका 28 वर्जन है यह किस country में होगा पिये मोदी भी रवाना हो चुके हैं इस country को विजिट करने के लिए यह हैं आपे आपकी options इंडिया UAE, China या फिर Japan comment section में करिए उत्तर जो लोग सही answer करेंगे कोशिश करूँगा क्योंकि comment को hard मिल जाए ताकि बाकी लोग की समझ पाए के सही answer क्या है झाल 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 झाल